इस वीडियो में हम जानेंगे कि अब 2024 में आप लोग किस तरह से अपने राशन कार्ड की पर्ची को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि पहले आप लोग बहुत ही आसानी से राशन कार्ड की लिस्ट को निकाल करके पर्ची डाउनलोड कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पर जो प्रोसेस है थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। तो किस तरह से आपको राशन कार्ड की पर्ची सिर्फ अपने आधार नंबर के माध्यम से डाउनलोड करनी है, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है Nfsa.gov.in। इतना टाइप करने के बाद में आपको सर्च कर देना है। अब जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आप लोग राशन कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। और दोस्तों ये ऑल स्टेट राशन कार्ड की वेबसाइट है, यहाँ से आप लोग किसी भी स्टेट के राशन कार्ड की पर्ची या फिर राशन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा थ्री डॉट, आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद में दोबारा से आपको यहाँ पर थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा सिटीजन कॉर्नर। इसके जस्ट ऊपर ही आपको इस वाले आइकॉन पर एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए दोबारा से आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा know your ration card status, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर राशन कार्ड टाइप में आपका राशन कार्ड नंबर ही ऑटोमेटिक ही सिलेक्ट रहेगा। इसके बाद में अब आपको यहाँ पर अपने राशन कार्ड नंबर को एंटर करना है। लेकिन अगर आपके पास में राशन कार्ड नंबर नहीं है या फिर आप अपना राशन कार्ड नंबर भूल चुके हैं तो आपको मैं बहुत ही सिंपल प्रोसेस बता देता हूं, जिससे कि आप लोग सिर्फ अपने आधार कार्ड के माध्यम से ही राशन कार्ड संख्या को निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है मेरा राशन। मेरा राशन टाइप करने के बाद में आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। आपको इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद में ओपन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको कुछ परमिशन ये मांगेगा, आपको अलाउ करना है। और इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा आधार सीडिंग, तो आपको आधार सीडिंग वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन है राशन कार्ड नंबर और दूसरा ऑप्शन है आधार संख्या। तो आपको यहाँ पर आधार संख्या वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। आपका जो आधार कार्ड नंबर है वो यहाँ पर आपको टाइप करना है और आधार नंबर टाइप करने के बाद में सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपके राशन कार्ड का जो नंबर है वो देखने को मिल जाएगा। अब आपको करना क्या है, इस राशन कार्ड नंबर को यहीं से आपको नोट कर लेना है और इसके बाद में इसी राशन कार्ड नंबर को वहां पर एंटर कर देना है। तो हमने जो अभी राशन कार्ड नंबर देखा था उसी राशन कार्ड नंबर को हमने यहाँ पर एंटर कर दिया है और इसके बाद में एक कैप्चा कोड आपको देखने को मिलेगा।
इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम आपको यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद में आपको यहाँ पर गेट आरसी डिटेल्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे इसके बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपके राशन कार्ड की कंप्लीट डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जैसे कि आपका राशन कार्ड संख्या और हेड ऑफ फैमिली का नाम, आपके परिवार में जितने भी यूनिट हैं सभी यूनिट के नेम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ में यहाँ पर आपको फैमिली आईडी भी देखने को मिल जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को आपके राशन कार्ड की कंप्लीट डिटेल शो हो जाएगी। अब आपको इसका क्या करना है, इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेना है और प्रिंट आउट निकलवाने के बाद में आप लोग किसी भी राशन शॉप पर जा करके राशन ले सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से सिर्फ अपने आधार नंबर के माध्यम से राशन कार्ड की पर्ची को डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद में आप लोग इसका प्रिंट आउट निकलवा करके कहीं से भी राशन को प्राप्त कर सकते हैं।